ये जो गाड़ियों में चलने लगे हो तुम,
पानी को कीचड़ में बदलने लगे हो तुम,
हवा को जहर करने चल लगे हो तुम,
यहाँ जो पेड़ काट रहे हो तुम,
पानी को बर्बाद करने चले हो तुम,
कुदरत को बदलने लगे हो तुम,
हवाओं ने जो अपने तेवर बदल लिए,
सांसों के लिए तड़पने लगोगे तुम,
बचा लो अपने कल के लिए कुछ।
वरना ना समझी मैं खुदा से लड़ने लगोगे तुम।
गुड आफ्टरनून, आप सभी को हमारा प्रणाम। मैं Vaibhavi Malviya
और मैं Urvashi Patel.
आज हम 94.8 Allegiance Academy FM radio करने जा रहे हैं। हमारा टॉपिक है Environment इश्यूज।
हाँ, हमारी अर्थ पर कितनी समस्याएं हैं।
हमारी अर्थ पर समस्याएं तो बहुत सारी है, पर कुछ ऐसी है जो आगे जाकर हमें खतरे में डाल सकती है। क्या तुम्हें पता है ऐसी क्या-क्या समस्याएं हैं उर्वशी?
हाँ वैभवी, मुझे पता है, जैसे कि air pollution, noise pollution, wastage of electricity, cutting of trees, don't throw garbage, food wastage, global warming, health and hygiene.
हाँ, और यही प्रॉब्लम हमें आगे चलकर बड़ी प्रॉब्लम में डाल सकती है और कहीं ना कहीं हम ही इसके जिम्मेदार हैं, जैसे कि वेस्टेज ऑफ वाटर। हम वाटर को कितना वेस्ट करते हैं। कुछ लोग नल चालू रखकर पानी के साथ खेलते हैं।
जल संक्रमण से हमारे देश में बहुत सारी बीमारियां फैलती है। दूषित पेयजल और संक्रमित पेयजल की समस्याएं कई प्रदेशों में आज भी मौजूद है। यहाँ तक कि दिल्ली के कुछ इलाकों में राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में आने वाले अधिकांश गाँव भी इससे पीड़ित हैं। शुद्ध व निर्मल जल जहाँ मानव के लिए स्वास्थ्य की दृष्टि से बहुत ज़रूरी चीज़ है, वहीं मानव शरीर को मिलने वाले अनेक रासायनिक व पौष्टिक अवयवों का कारक भी है।
इसका मतलब यही कि शुद्ध जल स्वास्थ्य की बुनियादी बुनियादी आवश्यकता है। सरकार भले ही कुछ भी बातें और दावे करे, लेकिन सभी को शुद्ध जल उपलब्ध कराने की बात आज तक पूरी नहीं कर पाई है। पानी की उपलब्धता को पूरा के, करने के लिए कुछ कुएं खोदे जाते हैं, नल लगाते हैं, वाटर पंप्स लगाते हैं और यहाँ तक कि दूर दूर नदियाँ या नहरों से पाइपलाइन से पानी पीने का पानी सप्लाई किया जाता है।
जल ही जीवन है, जल है तो कल है। इसका अर्थ है कि जहाँ पानी होता है वहाँ जीवन होता है। पूरे ब्रह्मांड में पृथ्वी पर ही जल पाया जाता है। जल हमें प्रकृति द्वारा दिया गया है तो हमें इसका सम्मान करना चाहिए, ना कि इसका व्यर्थ करना चाहिए। मनुष्य, जानवरों सभी के जीवन में जल का उपयोग होता है। पानी का एक एक बूंद भी बहुत कीमती होता है। दो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के अणु को मिलकर जल बनता है।
पानी सबसे महत्वपूर्ण पदार्थों में से एक है जो पौधों, जानवरों, मनुष्यों के लिए बहुत ज़रूरी है। पानी के बिना हम जीवन के बारे में सोच भी नहीं सकते। पानी के बिना किसी का भी जीवित रहना असंभव है। पृथ्वी के सत्तर प्रतिशत भाग पर जल विद्यमान है।
ये तो ठीक है वैभवी, पर एयर पॉल्यूशन यानी वायु प्रदूषण तो इससे भी ज़्यादा घातक साबित हो सकता है। इसके कारण वायु मार्ग में जलन, सांस की तकलीफ, खांसी, सीने में दर्द हो सकता है। वायु प्रदूषण के लंबे संपर्क में रहने के कारण फेफड़े सबसे ज़्यादा प्रभावित अंग है। इसके कारण पशुओं और पेड़ पौधों की प्रजातियाँ इस ग्रह से पूरी तरह नष्ट हो चुकी है।
भारत के अन्य जगहों पर वायु प्रदूषण का मुख्य धूल और गैस ऑटोमोबाइल का उद्यम है। हवा में कोई भी प्रदूषण न केवल कई नियमों और दृष्टि पर हावी का कारण बन सकता है, बल्कि संपूर्ण निर्यातंत्र का भी अस्त व्यस्त कर सकता है। वायु प्रदूषण भी वर्षा न होने का कारण बन सकता है और किसी क्षेत्र की मिट्टी और जीवित जीवन का नुकसान पहुँचा पहुंचाता है। खराब शहरी हवा का को खराब करती है। सन उन्नीस सौ बावन में लंदन में वायु प्रदूषण के कारण बड़े पैमानों पर हुआ, जिससे लगभग चार हज़ार लोगों लोग मारे गए।
स्वार्थपरता से ऊपर उठकर दुनिया के सभी देशों में को इसमें अपना अपनी भूमिका का सक्रियता से निर्वहन कर, करने की ज़रूरत। दुनिया के बड़े और शक्तिशाली देशों की वजह से यह अधिक बढ़ता जा रहा है। यह एक बहुत बड़ी समस्या है। हम सभी को पर्यावरण को प्रदूषित होने से रोकना चाहिए। इसे रोकने के लिए निजी वाहनों की जगह सार्वजनिक वाहनों का इस्तेमाल करना चाहिए। क्या पर जिससे सड़क पर जितने कम वाहन चलेंगे उतना ही प्रदूषण कम होगा।
इसके अलावा कटिंग ऑफ ट्रीज, पेड़ों के बिना धरती पर स्वच्छ वातावरण का होना नामुमकिन है। धरती पर रहने वाले जीव जंतु पेड़ और पेड़ पेड़ों पर निर्भर है। पेड़ हमारे वातावरण से लेकर हमारे स्वास्थ्य तक को प्रभावित करते हैं। यह हमें ऑक्सीजन प्रदान करते हैं, यह अत्यंत आवश्यक है। पेड़ कुदरत का एक अनमोल तोहफा है। पेड़ धरती पर जीवन का प्रतीक है। इसके बिना धरती पर जीवन असंभव है। यह हमें कई आपदाओं से सुरक्षित रखते हैं।
पेड़ हमें केवल ऑक्सीजन और भोजन ही प्र, प्र, प्रदान नहीं करते अपितु यह हमारे जीवन को जीने के लिए अति आवश्यक वस्तु है जैसे दवाइयाँ, स्वच्छ हवा, वर्षा आदि प्रदान करते हैं। पेड़ प्रकृति को हरी भरी बनाने में सहायता करते हैं। मनुष्य पेड़ों को काटने की वजह से अपने लिए ही इस समस्या को आमंत्रित करते हैं।
अरे, इसे सुनकर तो मुझे एक छोटी सी कविता याद आ गई। क्या मैं सुनाऊं उर्वशी?
हाँ ज़रूर सुनाओ।
पेड़ बचेगा तो धरती बचेगी, पेड़ बचेगा तो धरती बचेगी, जीवन बचेगा, कल बचेगा। पेड़ से ही तो वर्षा होगी, नदी बचेगी, जल बचेगा। जीवन में होगी खुशहाली जब धरती पर पेड़ बचेगा, जब धरती पर पेड़ बचेगा।
सही कहा, पेड़ लगाओ जीवन बचाओ केवल एक नारा भर नहीं, ये एक जिम्मेदारी है जिसके लिए धरती पर रहने वाले हर एक इंसान को देखा और पहचाना जाता है। तो पर्यावरण और हरी पृथ्वी को बचाने के लिए ये हम सभी के लिए बड़ा मौका है। पेड़ों के बिना जीवन में रहना असंभव है। एक पूरी तरह से विकसित पेड़ बिना कुछ वापस लिए मानवता की कई वर्षों तक सेवा करता है। हमें अपनी जिम्मेदारी समझकर और पेड़ धरती के हरे सोने को बचाकर करने की शुरुआत करनी चाहिए।
पेड़ कटिंग ऑफ़ ट्रीज़ के अलावा वेस्टेज ऑफ़ इलेक्ट्रिसिटी बिजली। बिजली तो हम मानव जाति के लिए एक बड़ा उपहार है, मगर अभी भी कई जगह पर बिजली नहीं है। कुछ लोग बिना बिजली के रहते हैं। बिजली से कई प्रकार की मशीनें चलती है। इसी तरह हम बिजली से होने वाले दूसरे काम air conditioner, heater, oven, fridge का ज़रूरत ज़रूरत से ज़्यादा हिसाब से उपयोग करना सीख जाए तो बहुत बड़ी मात्रा में बिजली की बचत कर सकते हैं। बिजली को बचाने के लिए प्राकृतिक आकाश प्रकाश का अधिक उपयोग करने का प्रयास करना चाहिए।
बिजली हमारे दैनिक जीवन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है और बिजली के बिना जीवित रहना असंभव है क्योंकि अब हमें इसकी आदत हो गई है। सभी कामकाज बिजली पर निर्भर होते हैं, इसलिए अगर हम बिजली का सही तरीके से उपयोग नहीं करेंगे तो यह खत्म हो जाएगी और हम पृथ्वी पर जीवित न रह पाएँगे। जीवन में बिजली एक वरदान है, अगर बिजली नहीं होती तो आज हम कष्टदायक जीवन जीते।
संपन्न और आरामदायक जीवन जीने के लिए बिजली एक आवश्यक संसाधन है। बड़े पैमानों पर बिजली उत्पादन के साधन सीमित है। हमारे देश में बिजली कोयल और प्राकृतिक गैस के उपयोग से पैदा की जाती है। बहुत से लोग को इस बात का एहसास भी नहीं है कि प्राकृतिक कोयला और गैस और नवीकरणीय साधन है। यह एक बार अगर ये संसाधन ख़त्म हो जाए तो फिर इनको पुनः उत्पादित नहीं किया जा सकता। इसलिए इन संसाधनों का उपयोग सोच समझ कर और सीमित मात्रा में करना चाहिए। आज के दौर में बिजली से ही मानव जाति का कल्याण संभव है। इसलिए हमें बिजली की बर्बादी को रोकना होगा। अगर बिजली नहीं होगी तो दुनिया अंधेरे में डूब जाएगी। बिजली के प्रति लापरवाही न बरतते हुए और इसका महत्व समझते हुए इसका ज़्यादा उपयोग ना करते हुए सही समय पर उपयोग करें।
इसी के साथ इससे भी घातक साबित होती समस्या है ग्लोबल वार्मिंग। पृथ्वी के सतह पर औसतन तापमान का बढ़ना ग्लोबल वार्मिंग कहलाता है। ग्लोबल वार्मिंग मुख्य रूप से मानव प्रेरक कारकों के कारण होता है। औद्योगिकरण में ग्रीन हाउस गैसों का अनियंत्रित उत्सर्जन तथा जीवाश्म ईंधन का जलना ग्लोबल वार्मिंग का मुख्य कारण है। इसके फलस्वरूप पृथ्वी के सतह पर तापमान बढ़ रहा है। पृथ्वी के बढ़ते तापमान के फलस्वरूप पर्यावरण प्रभावित होता है। ग्लोबल वार्मिंग एक ऐसा शब्द है जिससे लगभग हर कोई परिचित है।
हाँ, और ग्लोबल वार्मिंग एक गंभीर समस्या है जिस पर अब अविभाजित ध्यान देने की आवश्यकता है। यह किसी एक कारण से नहीं बल्कि कई कारणों से हो रहा है। ये कारण प्राकृतिक और मानव निर्मित दोनों हैं। प्राकृतिक कारणों से में ग्रीन हाउस गैसों की रिहाई शामिल है जो पृथ्वी के पृथ्वी से भागने में असक्षम नहीं सक्षम नहीं है, जिससे तापमान में वृद्धि होती है।
इसके अलावा ज्वालामुखी विस्फोट भी ग्लोबल वार्मिंग के लिए ज़िम्मेदार है। यहाँ यह कहना है कि इन विस्फोटों से कार्बन डाइऑक्साइड के टन निकलते हैं जो ग्लोबल वार्मिंग के में योगदान करते हैं। इसी तरह मीथेन भी ग्लोबल वार्मिंग के लिए ज़िम्मेदार एक बड़ा मुद्दा है।
ग्लोबल वार्मिंग पृथ्वी के वातावरण के तापमान में लगातार जिम्मेदार हो रहा है। हमारी पृथ्वी प्राकृतिक तौर पर सूर्य की किरणों से ऊष्मा प्राप्त करती है। ये किरणें वातावरण से घटित होने वाली पृथ्वी की सतह से टकराती है और फिर उसी समय परावर्तित वापस लौट जाती है। पृथ्वी का वातावरण कई गैसों से मिलकर बना है, जिनमें कुछ जल्द वाली गैस भी शामिल है। इनमें से अधिकांश पृथ्वी के ऊपर एक प्रकार से एक प्राकृतिक आवरण बनाए जाते हैं। यह पलटा देने वाले झटके के एक हिस्से को रोक देता है और इस प्रकार पृथ्वी का वातावरण गर्म बना रहता है।
ग्लोबल वार्मिंग आज दुनिया की सबसे बड़ी समस्या बन चुकी है। इससे न केवल मनुष्य बल्कि पृथ्वी पर रहने वाले प्रत्येक प्राणी परेशान है। ग्लोबल समाधान के लिए दुनिया भर में प्रयास किए जा रहे हैं, लेकिन समस्या कम होने के बजाय साल दर साल बढ़ती ही जा रही है। चूँकि यह एक शुरुआत भर है, इसलिए यदि हम अभी इसे संभलेंगे तो भविष्य को भी सिनिस्टर हो सकते हैं।
ग्लोबल वार्मिंग के अलावा फ़ूड वेस्ट, हमारा भारत देश अधिक जनसंख्या वाला देश है। हमारे भारत देश में यही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में आज कई ऐसे लोग हैं जो भोजन की बर्बादी करते हैं। कोई जानबूझकर करते हैं तो कोई नासमझी में करते हैं, लेकिन वास्तव में भोजन तो बर्बाद ही होता है। भोजन की बर्बादी लोग कई तरह से करते हैं। हमारे देश में कई ऐसे लोग हैं जो कई तरह से खाने की बर्बादी करते हैं और कुछ अन्न के एक एक दाने को भी महत्व देते हैं। अन्न की बर्बादी कई शादी समारोह में होता है, लोग भोजन को थाली में छोड़ देते हैं। इस तरह भोजन की बर्बादी होती है।
आज हम देखें तो कि देश दुनिया में कई ऐसे लोग हैं जिनको दो वक्त का खाना भी नसीब नहीं हो पाता है। कई लोग भोजन की कमी की वजह से मारे जाते हैं और अपने जीवन में कुछ भी नहीं कर पाते हैं। हम सभी को भोजन की बर्बादी को रोकना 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 की ज़रूरत है और इसी इस और विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है क्योंकि भोजन की बर्बादी हमारे जीवन की बर्बादी है।
हमारे देश में लाखों बच्चे भूखे सोते हैं तो खाना फेंकना निराशाजनक है। यह अनुमान है कि खाद्य अपशिष्ट का 25 प्रतिशत प्रतिवर्ष विश्व की भूख को समाप्त करने के लिए पर्याप्त हो गया। दुनिया में सबसे ज़्यादा खराब होने वाला पदार्थ ब्रेड व मक्खन है।
कई बार लोग भोजन पकाने के लिए कई तरह की सब्ज़ी, फल, फूल आदि ज़्यादा खरीद लेते हैं और वो रखे रखे ख़राब हो जाते हैं और इसी तरह से खाने की बर्बादी होती है। कई लोग खाने को यूँ ही थाली में छोड़ देते हैं और भोजन की बर्बादी करते हैं।
नॉइज़ पॉल्यूशन यानी ध्वनि प्रदूषण तेज वंचित आवाज़ के कारण होता है, जो दर्द का कारण बनता है। ध्वनि प्रदूषण के मुख्य स्रोत हैं निर्माण कार्य, घरेलू उत्पादकों व अन्य आदि। अधिक तेज आवाज़ धीरे धीरे स्वास्थ्य को प्रभावित करती है और एक जहर के एक जहर के रूप में कार्य करती है। विद्यार्थियों को तेज आवाज़ करने वाले उपकरणों और यंत्रों आदि का प्रयोग न करने के लिए प्रोत्साहित कर, किया जाना चाहिए। तेज आवाज़ वाले पटाखों, पार्टियों, शादी आदि में प्रयोग को कम करना चाहिए।
नॉइस पॉल्यूशन किसी भी प्रकार के अनु अनुपयोगी ध्वनि को कहते हैं, जिससे मानव और जीव जंतु को परेशानी होती है, जिससे यातायात से से के दौरान उत्पन्न होने वाले शोर मुख्य कारण है। जनसंख्या और विकास के साथ ही यातायात और वाहनों की संख्या में वृद्धि होती, जिसके कारण एयर पॉल्यूशन बढ़ने लगता है। अत्यधिक शोर से चले जाने का खतरा होता है।
हेल्थ एंड हाइजीन, ये तो हमारी सेहत पर, हमारे खान पान और जीवन शैली के साथ साथ पर्यावरण का भी असर काफ़ी होता है। पर्यावरण हर दिन हमारे स्वास्थ्य को एक नया आकार देता है। जहाँ हम रहते हैं, हम क्या खाते हैं और हम अपने आसपास के लोगों के साथ कैसे बातचीत करते हैं। जबकि हम व्यक्तिगत विकल्पों के साथ स्वास्थ्य के बारे में सोचते हैं, जैसे कि क्या हम व्यायाम करते हैं और टीका लगवाते हैं, लेकिन बहुत सारी बाहरी चीज़ें भी प्रभावित कर सकती है कि हम कितने स्वस्थ हैं।
हवा मनुष्य के लिए ज़रूरी है। अब सभी मनुष्यों को जीवित रखने के लिए ये ज़रूरी है, लेकिन हम इसे साफ़ रखने के लिए हमेशा ध्यान नहीं देते हैं और इससे हमारे स्वास्थ्य पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है। खराब वायु गुणवत्ता को स्वास्थ्य मुद्दों की एक खतरनाक स्थिति है, जिससे सी ओ पी डी जैसी गंभीर बीमारियाँ शामिल हैं।
सैनिटेशन पर्यावरण का हमारे हमारी शारीरिक संरचना, स्वास्थ्य और मन पर प्रत्यक्ष प्रभाव पड़ता है। पर्यावरण के प्राकृतिक साधन जित जितने स्वच्छ, अप्रदूषित होंगे, अपना अपना ही हमारा शरीर और मन स्वस्थ होगा। इस प्रकार मनुष्य एवं अन्य जीवनधारियों तथा प्रकृति परस्पर प्रगाढ़ संबंध है।
हम अपना समय घर, काम या स्कूल में बिताते हैं, इसलिए यह महत्वपूर्ण है कि ये स्थान ज़्यादा साफ़ और स्वच्छ रहने चाहिए। इससे साथ ही स्वास्थ्य जीवन शैली के लिए अनुकूल हो, ऐसे ही आपके घर और पड़ोस का मोहल्ला होना चाहिए, जहाँ आप खुद को पर्यावरण के ज़रिए स्वस्थ रख सकें।
आज के ज़माने में लोग किसी की नहीं सुनते और अपनी मनमानी करते हैं, हुए कचरे को फैलाते हैं, जिससे गंदगी फैलती है। कचरा वह वस्तु है जो हमारे लिए उपयोगी नहीं है। लोग कचरों को जगह जगह पर फेंक देते हैं, इसकी वजह से अनेक बीमारियाँ जन्म लेती हैं। इसलिए सरकार ने कचरे के निस्तारण के लिए कचरा प्रबंध भी किया है। लोगों को जागरूक करने के लिए अनेक कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं।
कचरे से प्रकृति को भारी नुकसान होता है और जब प्रकृति को हानि होती है तो हमें इसका गुण गुणतान भी करना पड़ता है। प्रकृति हमारे लिए एक सुंदर परिवेश है। यह हमें अनेक सुविधाएँ देती, इसलिए इस, इसकी सुरक्षा कार्य का हमारा कर्तव्य है। कचरा हमारे लिए जहर के समान है। प्रकृति को प्रभावित करने के कचरा प्रम, प्रमत्व नहीं समझाए रहे और इसके उत्पन्न के साथ कई शिक्षित लोग भी होते, होती है जो किसी की बिना सुने कचरा फैलाने में लग लगे रहते हैं। इसी के साथ हम आपको अंत में एक, एक कविता सुनाना चाहते हैं।
हमने प्रकृति से नाता जोड़ा है, हमने प्रकृति से नाता जोड़ा है।
हवाओं ने भी खूब जहर छोड़ा है, हवाओं ने भी खूब जहर छोड़ा है।
इसका ठिकरा दूसरे के सर पर फोड़ा है, इसका ठिकरा दूसरे के सर पर फोड़ा है।
सुधर जाओ दुनिया वालों अभी भी थोड़ा है, सुधर जाओ दुनिया वालों अभी भी थोड़ा है।
हवाओं में सबसे ज़्यादा जहर, हवाओं में सबसे ज़्यादा जहर।
गाड़ियों के धुएँ ने ढोला है, गाड़ियों के धुएँ ने ढोला है।
शहर का हर पांचवा आदमी, शहर का हर पांचवा आदमी।
सांस का मरीज है लेकिन, सांस का मरीज है लेकिन।
हमने फैक्ट्री पर फैक्ट्री खोला है, हमने फैक्ट्री पर फैक्ट्री खोला है।
शहरों में पेड़ काटते ज़्यादा, शहरों में पेड़ काटते ज़्यादा।
और लगाते बड़ा ही कम है, और लगाते बड़ा ही कम है।
इन पढ़े लिखों को कैसे समझाएँ, इन पढ़े लिखों को कैसे समझाएँ।
इसी बात का तो गम है, इसी बात का तो गम है।
ऐसी तरक्की का क्या फ़ायदा, ऐसी तरक्की का क्या फ़ायदा।
बच्चों को स्वच्छ हवा ना दे सके, बच्चों को स्वच्छ हवा ना दे सके।
कोरोना का जब कहर बढ़ा, कोरोना का जब कहर बढ़ा।
साँसें लगी टूटने तब हम अपनों को, साँसें लगी टूटने तब हम अपनों को।
ऑक्सीजन रूपी दवा ना दे सके, ऑक्सीजन रूपी दवा ना दे सके।
तरक्की दौलत के नशे में चूर है, तरक्की दौलत के नशे में चूर है।
हम प्रकृति से बहुत दूर हैं, हम प्रकृति से बहुत दूर हैं।
बीमारियों ने सबको घेरा है, बीमारियों ने सबको घेरा है।
सफलता का ये कैसा सवेरा है, सफलता का ये कैसा सवेरा है। तो फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ।
आपके पसंदीदा प्रोग्राम में Allegiance FM। धन्यवाद।
धन्यवाद।